उम्षान्ती छे नोके इश्वरिये महावाद्या मिठे बच्चे पतित पावन बाप की शिरिमत पर तुम पावन बनते हो इसलिए तुम्हे पावन दुनिया की राजाई मिलती अपनी मदपर पावन बनने वालों कोई प्राप्ती नहीं होती प्रश्न है बच्चों को सर्विस पर विशेश किस बात का ध्यान रखना चाहिए जवाब जब सर्विस में जाते हो तो कभी छोटी मोटी बात में एक दूसरे से रूठो मत अर्थात नराज ना हो अगर आपस में लून पानी होते बात नहीं करते तो डिस सर्विस के निमित बन जाते कई बच्चे तो बाप से भी रूट जाते हैं उल्टे करम करने लग पड़ते हैं फिर ऐसे बच्चों की एडॉप्शन रद हो जाती है ओम शान्ती आज की मेन पॉइंट्स है बाबा कहते बच्चे देखो जो पतित है वो विकार में जाता है ऐसे बहुत हैं जो विकार में नहीं चाते हैं ब्रह्मचारी रहते हैं समस्ते हैं हम निर्विकारी हैं जैसे पादरी लोग हैं मुल्ले काजी हैं बोधी भी होते हैं जो पवित्र रहते हैं उनको पवित्र किसने बनाया वे खुद ही बने बाबा कहते बच्चे तुम तो बाप की शिरीमत पर पवित्र बनते पांच विकारों को छोड़ देते हो अब बाबा कहते बच्चे सत्युग में सब पवित्र थे शांती धाम में भी आत्माई पवित्र होती है ये रावन राज्जे है यहां ही आप पवित्र होते है और गाइड बन करके बच्चों को समझाता है बाबा कहता है बच्चे काम तुमारा महा दुश्मन है इस पर चीत पहनों गिरते भी इसमें हैं ऐसे कभी नहीं लिखेंगे हमने क्रोध किया तो काला मू कर दिया काम के लिए ही लिखते हमने काला मू किया गिर गया बाबा कहते बच्चे मुझे याद करो, अपने को आत्मा समझो, तुम बच्चे बाप द्वारा नौलेजफुल बने हो, बाकी ये दुनिया में देखो कितनी किच्चड पढ़ती है, कितनी बीमारिया आधी निकलती है, जिसके लिए नई-नई दुआया निकालनी पढ़ती है, सत्यूग म को पावन बनाना, बाबा कहते तुमारी बुद्धी में स्वीट होम स्वीट बाबा रहना चाहिए, बाबा कहे बच्चे तुम शुद्र से ब्राहमन बने हो, ब्राहमन से फिर देपता बनते हो, तुमें ही अभी बच्चों को ग्यान मिलता है, जिस ग्यान को सुनकर तुम स सारी दुनिया की बाबा कहते बच्चे अब तुम जितनी अविनाशी ग्यान रतनों से जोली भरेंगे दूसरों को दान देंगे उतना अच्छा है कहते हैं धन दिये धन ना खूटे दान देने से बरकत होती है तुमारा तो है ही अविनाशी ग्यान धन तुम्हें तो अच्छ कि रिती सुनना है सुनते समय कोई-कोई के कांद जैसे झूलते रहते हैं मतलब अच्चे से खुशी से सुनते हैं कोई तो तवाई माफिक पैड़ते हैं बाबा तो इतनी अच्चे-ची पॉएंट्ट सुनाते हैं तो खुशी तो होनी चाहिए अच्छा मिठे मिठे सी किलदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार गुड मॉर्निंग धारना के लिए मुखे सार बाबा ने कहा बुद्धी रुकी जोली में अविनाशी ग्यान रतन भरपूर कर दान करना है दान करने से ही खुशी रहेगी ग्यान धन बढ़ता जाएगा कभी भी आपस में बिगड़ कर लून पानी नहीं होना बहुत प्यार से बाप को याद करना और मुरली सुननी है तवाई नहीं बनना है आज का वर्दान सदा पुन्य का खाता जमा करने और कराने वाले मास्टर शिक्षक भव हम मास्टर शिक्षक है मास्टर कहने से बाप स्वते याद आता है बनाने वाले की याद आने से स्वयम निमित हुँ ये स्वता समृती में आ जाता विशेश समृती रहे कि हम पुन्य आत्मा है पुन्य का खाता जमा करना और कराना यही विशेश सेवा है पुन्य आत्मा कभी पाप का एक परसेंट संकल्प मात्र भी नहीं कर सकती मास्टर शिक्षक माना सधा पुन्ने का खाता जमा करने और कराने वाले पाप समान स्लोगन है संगठन के महत्व को जानने वाले संगठन में ही स्वैम की सेफ्टी का अनुभव करते हैं आज का स्वामान रहेगा मैं मास्टर शिक्षक हूँ ओम शान्ती झाल्चों प्लाओा स्टस्श्टों भी पिया झाल्चों याल्चों, टुड़र्ट्य। झाल्चों, एक पिर फ्मीश